अगले सौ साल भी तीन सौ सत्तर पैंतीस से वापस नहीं आएगी, नहीं आएगी, नहीं। दस बार भी अब्दुल्ला पैदा हो जाएं तो जो उनके मन में ऑटोनॉमी, स्वायत्तता, पाकिस्तान, चाइना, ये एजेंडे जो चलते रहते हैं वो पूरे नहीं हो सकते। बिना PDP, बिना NC सरकार बनेगी।
Jammu में क्या रिस्पांस मिल रहा है, क्योंकि congress कह रही है कि आ, लोग बहुत नाराज़ हैं BJP से।
पाँच अगस्त दो हज़ार उन्नीस के बाद लगातार जो चुनाव हुए हैं, हर चुनाव में यही बातें उन्होंने कही और जनता ने उन्हें नकारा है।
कुछ पत्रकार हैं जो आ, कई अरसे से रिपोर्टिंग करते हैं, वो कहते हैं कि ठीक है omar Abdullah fair and square election हारे हैं, लेकिन हारे उस बंदे से जो एक सेपरेटिस्ट था और अभी भी सॉफ्ट सॉफ्ट सेपरेटिज्म की बात करता है, कहता है कि नया Kashmir एक फेल्ड कॉन्सेप्ट है।
महबूबा जी भी तो चुनाव हारी और उस अनंतनाग सीट से चुनाव हारी जहां उनका सबसे स्ट्रांग होल्ड था। जनता इन्हें नकार रही है। और वही बात terrorism, soft terrorism, zero tolerance और टेररिज्म पर jammu kashmir आगे बढ़ चुका है।
डोडा, किश्तवाड़, रामबन, उधमपुर, इन सब जगहों पे जो टेरर अटैक्स हुए हैं उसको लेकर काफ़ी घबराहट है लोगों में।
ये एक भ्रम है। दो हज़ार उन्नीस के बाद देखिए कमांडर नहीं घोषित हो रहा है, क्योंकि अगर होता है तो चार दिन या छः दिन उसकी ज़िंदगी है।
Namaste, Jai Hind. You're watching or listening to the ANI podcast with Smita Prakash. I'm filming this episode in Jammu. Behind me is the winter palace of the former Maharaja of the Jammu and Kashmir state, the one who signed the accession agreement with India. But the amalgamation of Jammu and Kashmir with India was not complete till the abrogation of Article 370. My guest today is Tarun Chugh, the National General Secretary in charge of Jammu and Kashmir for the BJP. He explains to us his personal link with the state of Jammu and Kashmir, now Union Territory, and also what the BJP's plans for Jammu and Kashmir is. Tarun ji, धन्यवाद आप पॉडकास्ट में आए। इलेक्शन के दौरान आपसे सवाल पूछना है कि यहाँ पे जो Jammu में कर रही हूँ पॉडकास्ट, इसलिए Jammu के बारे में पूछूंगी कि यहाँ पे क्या रिस्पांस मिल रहा है, क्योंकि congress कह रही है कि लोग बहुत नाराज़ हैं BJP से, दस साल में देख लिया BJP को और उन्होंने कुछ किया नहीं है। दरबार मूव जो बंद हुआ है उससे भी नाराज़ है, ट्रेड ट्रेडर्स नाराज़ हैं। तो congress का जो वोट शेयर है वो बढ़ गया था दो हज़ार चौबीस के इलेक्शन में, तो वो कह रहे हैं कि विधानसभा इलेक्शन में भी it will increase.
पाँच अगस्त दो हज़ार उन्नीस के बाद लगातार जो चुनाव हुए हैं, चाहे वो पंचायत का चुनाव हुआ, बीडीसी चुनाव हुआ, डीडीसी चुनाव हुआ, लोकसभा चुनाव हुआ और अब विधानसभा चुनाव हो रहा है, हर चुनाव में यही बातें उन्होंने कही और जनता ने उन्हें नकारा है। आप देखिए पंचायत चुनाव, बीडीसी और डीडीसी। डीडीसी जब चुनाव हुआ तो एक गुपकार गठबंधन बनाया गया। दीदी, सभी पार्टियों को इकट्ठा करके, congress, CPI, NC, PDP, JKPC, सभी दल इकट्ठे हुए और ये कह के चुनाव लड़ा गया कि ये रेफरेंडम के खिलाफ चुनाव है, 370 का रेफरेंडम है ये, लेकिन उसमें भी बुरी तरह ये गठबंधन हारा। इवन अगर Kashmir के 10 जिलों की वोटिंग को देखें तो लगभग साढ़े दस लाख वोट पड़ा। 5 लाख लोगों ने इस गठबंधन के खिलाफ, जहां एक एक अपना चिर विरोधी आपस में मिलकर चुनाव लड़ रहे थे, और चिर विरोधियों को भी जनता ने परास्त किया। इसके पीछे का रीज़न समझना पड़ेगा, इसके, इसके पीछे की जो आत्मा है उसको समझना पड़ेगा। <clears throat> Jammu Kashmir की जो जनता है वो परिवारवाद से, अलगाववाद से अब घृणा करती है। उन्हें समझ आया कि 370 और 35 एक जंजीरें थी जिन जंजीरों में बांधकर jammu Kashmir के नागरिकों को रखा गया था। अब 370 35 से टूटने के बाद जो माहौल बना, जनता को दिखना शुरू हुआ, विकास, विश्वास, ये वही jammu Kashmir है जहाँ पर बायकाट की पॉलिटिक्स होती थी। मेरे को ध्यान है कि एक मंत्री बने जिनको कुल साढ़े पाँच सौ वोट पड़ा था, उनसे हारने वाले को 500 वोट पड़ा था। हब्बा कदल 2002 के चुनाव में 1050 वोट पड़े। और ये क्रम <clears throat> लगभग Kashmir के अंदर था, क्योंकि लोगों को इन परिवारों ने इस तरह शोषित किया था, इस तरह उन परिवारों पर जुल्म किए थे, उन्हें लगता था कि इनका बदल डेमोक्रेसी नहीं है, बैलेट नहीं है। प्रधानमंत्री modi जी ने अपने काम के द्वारा यहाँ पर विश्वास का वातावरण पैदा किया, जो मेरे को लगता है सबसे बड़ी चीज़ है कि लोग, लोगों को भारत के संविधान पर, भारत की डेमोक्रेसी पर विश्वास आया है। जहां ये पॉलिटिकल पार्टीज का पूरी जीत का आधार बायकाट होता था, अब भारी पोलिंग हुआ है। ये भारी पोलिंग से तिलमिलाहट है, घबराहट है, ये घबराहट दिख रही है। और आप देखिएगा कि omar abdullah दोनों सीटों से चुनाव हारेंगे। मैं आपको इस रिकॉर्डिंग में भविष्यवाणी करके जा रहा हूँ, आप याद रखिएगा। और आ, 9 अगस्त को मैं दीदी आपको फ़ोन करूँगा, आप उस दिन कहेंगे कि भाई तरुण ने ठीक कहा था। कारण ये नहीं है, कारण इन लोगों को समझ नहीं आ रहा है कि जनता दबी बैठी है। जनता इन परिवारों ने जिस तरह से करप्शन की यहाँ पर, जिस तरह से भाई भाई को लड़ाया, जिस तरह से यहाँ विभाजन कराया, और <clears throat> जो समय था नौजवानों को आगे बढ़ने का, नौजवानों को एक रास्ता दिखाने का, इन्होंने उनके हाथ में पत्थर पकड़ा दिए, ए के फोर्टी सेवन पकड़ा दी, पिस्टल्स पकड़ा दिए, ग्रेनेड पकड़ा दिए। jammu kashmir के नागरिकों को एक हताशा, निराशा के कुंठा के वातावरण में पहुंचा दिया। और उसका परिणाम आज है कि जनता को लगा कि आज डेमोक्रेसी है, मेरे बैलेट से मैं नेता चुन सकता हूं। और आप हैरान होंगे कि 10 जो जिले jammu के मैं बोलूं तो 140 लोग चुने गए। 140 में 50% से ज़्यादा नया ब्लड आया है जो किसी पार्टी के प्लेटफॉर्म से नहीं। उसको लगता है कि ये प्लेटफॉर्म्स गलत हैं और हमें अपना नेता खुद चुनना है। किसी अब्दुल्ला, किसी मुफ्तीज, किसी गांधी नेहरू परिवार के पेट से पैदा ही नेता नहीं होगा, मत पेटी नेता पैदा करेगी।
लेकिन जो अ, अ, नेता खड़े हुए हैं उसके बारे में तो, उन लोगों के बारे में तो PDP और NC कह रही है ये जान के BJP की बी टीम है, ये लोग सब they are just puppets, कठपुतले हैं और जो BJP कहेगी वही करेंगे।
ऐसा है कि नाचना जाने आंगन टेढ़ा। अब आपसे खेला नहीं जा रहा है, आपसे जनता का समर्थन चला गया है, आपके जलसों में लोग आ नहीं रहे हैं, आपका नैरेटिव चल नहीं रहा है, आपका चेहरा कोई देखना नहीं चाहता, तो ऐसे समय में आप झूठे भ्रम पैदा कर रहे हैं। मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, बताइए, जो लगभग 80 लोग जीत कर आए डीडीसी में, वो आज इंडिपेंडेंट अपने डिस्ट्रिक्ट्स चला रहे हैं। लगभग 6 डिस्ट्रिक्ट्स में इंडिपेंडेंट चेयरमैन बने हैं, बिना किसी पॉलिटिकल पार्टी के बने हैं। ये ग्राउंड पर जो लोकतंत्र है वो पंचायत है, ग्राउंड पर लोकतंत्र जो है वो बीडीसी है, ग्राउंड पर लोकतंत्र डीडीसी है। वहाँ पर जनता ने नए नेता चुने। और अगर ऐसी बात है तो आप अभी 2024 का चुनाव हुआ लोकसभा का, omar abdullah चुनाव हारे हैं, ये कोई छोटी बात नहीं है। अब्दुल्ला परिवार का युवराज congress के साथ गठबंधन करता है और गठबंधन एक एक्सपायर्ड इंजेक्शन की तरह रहता है और वो असर ही नहीं करता है।
जहाँ पर आप इसे एक पॉजिटिव डेवलपमेंट देखते हैं, कुछ पत्रकार हैं जो कई अरसे से रिपोर्टिंग करते हैं, वो कहते हैं कि ठीक है Omar Abdullah fair and square election हारे हैं, लेकिन हारे उस बंदे से जो एक सेपरेटिस्ट था और अभी भी सॉफ्ट सॉफ्ट सेपरेटिज्म की बात करता है, कहता है कि नया kashmir एक फेल्ड कॉन्सेप्ट है, उसके अगेंस्ट अमर, अमर, omar abdullah हारे हैं। तो अगर इंजीनियर रशीद चाहे विधानसभा में बैठे या फिर पार्लियामेंट में बैठे, दोनों के दोनों जगह जो है बैठकर वो अपना सॉफ्ट सेपरेटिज्म का एजेंडा चलाएगा।
ऐसा है दीदी, महबूबा जी भी तो चुनाव हारी और उस अनंतनाग सीट से चुनाव हारी जहां उनका सबसे स्ट्रांग होल्ड था। जनता इन्हें नकार रही है। और वही बात terrorism, soft terrorism, zero tolerance of terrorism पर jammu kashmir आगे बढ़ चुका है। सरकार नहीं, सरकार का तो ये दृढ़ निश्चय है, लेकिन अब जनता जीरो टॉलरेंस ऑफ टेररिज्म पर आगे बढ़ चुकी है। आप एक बात देखिए, ऑटोनॉमी का बिल कौन लाया, स्वायत्तता की बात कौन करता था, किन्होंने दिल्ली से शिष्टमंडल यहाँ भेजे कि आज़ादी से कुछ कम हम देने वाले हैं jammu kashmir को। यही jammu kashmir जिसको इन्होंने टेररिज्म कैपिटल बना दिया था, आज वो टूरिज्म कैपिटल बना है, प्रधानमंत्री modi के प्रयासों से बना है। और जिन एजेंडों पर ये jammu kashmir को ले जाना चाह रहे हैं, उन एजेंडों पर jammu kashmir जाने वाला नहीं है। ये इंजीनियर रशीद हो, मुफ्ती मैम मैम हो, या omar abdullah जी हो, या बाकी नेता हो, जो भी अलगाववाद की बात करेगा, जो दोबारा jammu kashmir के नागरिकों के हाथ में पत्थर पकड़ाना चाहता है, जनता उन्हें नकार रही है।
आप ज़ीरो टॉलरेंस फॉर टेररिज्म की बात कर रहे हैं, लेकिन jammu इलाके में जहाँ पर हम अभी यहाँ फिल्मिंग कर रहे हैं, डोडा, किश्तवाड़, रामबन, उधमपुर, इन सब जगहों पे जो टेरर अटैक्स हुए हैं उसको लेकर काफ़ी घबराहट है लोगों में कि क्या मिलिटेंट्स जो हैं वो अपना एरिया ऑफ एक्टिविटी kashmir से अब jammu की तरफ देख रहे हैं, सॉफ्ट डाउन पीर पंजाल।
ऐसा है कि ये एक भ्रम है, आज भी उसी को चलाने की कोशिश की जा रही है कि दोबारा आतंकवाद आ रहा है, क्योंकि ये भय की इंडस्ट्री है, ये भय की इंडस्ट्री को खड़ा करना चाहते हैं। और यही नैरेटिव आप देखिए, फारूक अब्दुल्ला साहब बोलते हैं कि jammu kashmir की शांति पाकिस्तान से बातचीत करने पर आएगी, jammu kashmir की शांति चाइना से बात करना पड़ेगा। क्या नैरेटिव सेल कर रहे हैं? और ये आज से नहीं कर रहे, देश की आज़ादी से पहले 1931 से जो नैरेटिव अब्दुल्ला परिवार ने jammu kashmir को दिया वो एक जहर की तरह है, वही जहर आगे परोसा गया, उसको गांधी नेहरू परिवार ने अडॉप्ट किया, उसी को मुफ्ती परिवार ने अडॉप्ट किया। अब उस जहर का जनता एंटीडोज मांग रही है, नहीं चाहिए जहर। आप देखिए, आज अब्दुल्ला कहते हैं कि दिल्ली यहाँ हस्तक्षेप कर रहा है। मैं एक ही प्रश्न पूछना चाहता हूँ, शेख अब्दुल्ला साहब 1950 के कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के चुनाव में चुनाव जीते बासठ विधानसभाओं पर, मैं रिकॉर्डेड बात कर रहा हूँ, 62 एमएलए सीट जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में जिसमें संविधान को अडॉप्ट करना था, प्रजा परिषद के बासठ उम्मीदवारों के कागज रद्द कर दिए गए ताकि रेड कारपेट मिले शेख अब्दुल्ला को। और उसी शेख अब्दुल्ला ने रेड कारपेट पर जाकर अंदर कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में भारत के संविधान को स्वीकार करने से इनकार कर दिया। और उसी की बदौलत 370 और 35 ए का लॉलीपॉप दिया गया और उसी लॉलीपॉप के आधार पर जो पॉलिटिक्स शुरू हुई कि भारत जो है jammu kashmir में भारत का, jammu kashmir भारत का अंग नहीं है और jammu kashmir का विलय पूर्ण विलय नहीं है। ये है असल नैरेटिव जो शेख अब्दुल्ला ने इंट्रोड्यूस किया और नेहरू गांधी परिवार ने उसको पानी दिया, उसको दूध दिया, उसको बड़ा किया। जिस विलय पत्र पर भारत की 500 से ज़्यादा रियासतें विलय हुई हैं, उसी विलय पत्र पर jammu kashmir विलय हुआ है। और ये नैरेटिव पाकिस्तान भी बोलता है, ये अब्दुल्ला भी बोलते हैं, ये मुफ्तीज भी बोलते हैं, गांधी नेहरू भी बोलते हैं। पग पग भूमि jammu kashmir की भारत की भूमि है और वो भूमि जिस पर kashmir पर पाकिस्तान बैठा है वो भी भारत की भूमि है। ये हमारा प्रण है और ये मेरा प्रण नहीं है, ये प्रधानमंत्री modi जी का प्रण भी है और भारत की लोकसभा का एकमत प्रण है। लेकिन नैरेटिव सेल किया जाता है कि jammu kashmir की धरती का जो है उसका विलय भारत में पूर्ण नहीं हुआ है।
तो NC के मैनिफेस्टो में 370 वापस लाना है, लेकिन congress जिसने कल ही मैनिफेस्टो जारी किया है, they are silent कि 370 के बारे में उन्होंने मैनिफेस्टो में कोई जिक्र नहीं किया। और एक और बात जो NC के मैनिफेस्टो में है वो PSA रिवोक करने की है, लेकिन congress के मैनिफेस्टो में PSA के बारे में अगेन they are silent. तो एक तरफ आपकी पार्टी कहती है कि NC और is dictating terms to the Congress, वहीं दूसरी तरफ आप देख रहे हैं कि मैनिफेस्टो में अलग-अलग बातें हैं।
ऐसा है कि congress NC एक ही थैली के चट्टे बट्टे हैं। आप, मैं तो आपके पास समय कम होगा, मेरे को बताइए वही शेख अब्दुल्ला अरेस्ट हुए, किसने किया? नेहरू साहब ने। फिर उसी शेख अब्दुल्ला को, वो किसी हाउस के मेंबर नहीं है, उनकी पार्टी का एक एमएलए नहीं है, उनको मुख्यमंत्री बनाया। पहले देशद्रोह में अंदर किया, फिर फारूक अब्दुल्ला साहब को लंदन से लाकर यहाँ स्टैब्लिश किया, उन्हें मुख्यमंत्री बनाया, मिडनाइट मुख्यमंत्री बनाया, विधानसभा का हाउस नहीं चाहता था उनको मुख्यमंत्री बनाया। फिर आगे गए तो वक्त आया, उनको दरकिनार किया, फिर राजीव गांधी जी उनको लंदन से लेके आए। ये खेल काफी
नहीं, आप ये क्यों भूल रहे हैं कि वाजपेयी जी ने omar abdullah को मंत्री बनाया?
बिल्कुल, राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन की सरकार में omar abdullah मुख्यमंत्री बने, इसमें कोई दो राय नहीं, लेकिन उन्होंने हमारा एजेंडा स्वीकार किया।
तो वो करे तो गलत, आप करे तो सही।
नहीं, पर यहाँ आप देशद्रोह वाले व्यक्ति को रात तक वो देशद्रोही है, उस पर केस चल रहा है, केस का फैसला आने वाला है, आप सुबह उसे मुख्यमंत्री की शपथ दिलाते हैं, उसका कोई सदस्य नहीं, वो खुद सदस्य नहीं। congress अपना मुख्यमंत्री उतार किन के हाथों में jammu kashmir दे रहे हैं? या तो ये आज माने congress कि शेख अब्दुल्ला का नैरेटिव कि jammu kashmir की जो विलय है वो पूर्ण विलय नहीं है, ये नैरेटिव पर आज jammu kashmir को तबाह कर दिया। रही बात आपने प्रश्न किया कि jammu kashmir में आज आतंकवाद दस्तक दे रहा है, jammu kashmir में आतंकवाद दफन हो चुका है और उसको समाप्त करने का श्रेय भारत की वीर सेना, यहाँ की सुरक्षा एजेंसियां और पॉलिटिकल will प्रधानमंत्री modi जी ने जो दिखाई है वो स्पष्ट दिख रही है। आप देखिए, मैं बहुत सालों से jammu kashmir में पार्टी का काम करने आता हूँ। jammu kashmir के अंदर पाँच बजे के बाद, खासतौर पर kashmir वैली, डोडा, किश्तवाड़, पाँच बजे के बाद आप मूवमेंट नहीं कर सकते थे। आप किसी बच्चे से पूछते थे बच्चा स्कूल कितने दिन लगता है, तो वो कहता था दस से बारह दिन साल में। आज तीन सौ पैंसठ दिन जो दिल्ली में स्कूल लगता है उसी आधार पर jammu kashmir में स्कूल चलते हैं। आज jammu kashmir के अंदर आप rahul gandhi जी ट्वीट करते हैं रात को दस ग्यारह बजे कुल्फी खाती हुई फ़ोटो, तो क्या jammu kashmir बना है? आज लाल चौक जहाँ पर पत्थरबाजों का कब्जा था, I S I S के झंडे चढ़ते थे, पाकिस्तान का झंडा चढ़ता था, आज तिरंगे फहराते हैं। आज डल लेक पर तिरंगे, हर घर पे तिरंगे, हर स्कूल में पंद्रह अगस्त छब्बीस जनवरी के कार्यक्रम, स्वतंत्रता दिवस, गणतंत्रता दिवस के कार्यक्रम हो रहे हैं। और टेररिज्म दो हज़ार अठारह में इसको एक मार्क मानता हूँ क्योंकि दो हज़ार उन्नीस से यहाँ तीन सौ सत्तर समाप्त हुआ। तेरह सौ अट्ठाईस लोग अरेस्ट हुए थे जो स्टोन फेंकते थे, बार बार अरेस्ट होते थे। पिछले तीन चार सालों से, लगभग पाँच सालों से ज़ीरो, कोई एक, एक भी बच्चा स्टोन मारता हुआ पकड़ा नहीं गया। जो बड़ी घटनाएं होती थी, टेररिस्ट अटैक्स होते थे दो सौ अट्ठाईस, आज ग्यारह। अगर आप टेररिस्टों की गिनती गिनेंगे, हमने संख्या भी कम की है, दल भी कम किए हैं, उनकी आयु भी कम की है। आज कमांडर बनता है, जरूर पाकिस्तान खेल खेलना चाहता है और खेल भी रहा है, क्योंकि उनकी हताशा, उन्होंने जो यहाँ इन्वेस्ट किया था, आज प्रधानमंत्री modi जी ने उसे धराशायी कर दिया। आप दो हज़ार उन्नीस के बाद देखिए, कमांडर नहीं घोषित हो रहा है, क्योंकि अगर होता है तो चार दिन या छः दिन उसकी जिंदगी है, एक महीना कमांडर नहीं बन पाता है। हिजबुल, लश्कर तोयबा पीछे हटे। अब पाकिस्तान को लगता है कि जिस जगह पर आतंकवाद की खेती की थी, पाकिस्तान आतंकवाद की फैक्ट्री और छोटी फैक्ट्री के रूप में kashmir बनाना चाहता था, आज पूरे विश्व के अंदर kashmir सबसे शांत प्रदेश के रूप में उभरा है, जो पाकिस्तान की आइडियोलॉजी की हार हो रही है। इससे बौखला कर वो एक और प्रयास कर रहा है। इससे पहले भी दो बार किया, दोनों बार असफल हुआ, ये भी असफल होगा। आप देखिए jammu kashmir के अंदर आतंकवाद की घटनाएं शून्य पर पहुंची हैं और जहां भी आतंकवादियों ने यहाँ की जनता पर हमला किया, उन्हें मारने की कोशिश की या सुरक्षा बलों पर हमला किया, तो बहत्तर घंटे या छियानवे घंटे में वो पकड़े गए या मारे गए।
NC, PDP दोनों कहती हैं कि पाकिस्तान के के साथ बात किए बगैर शांति नहीं बहाल हो सकती। ये आपने भी माना है कि वो ये कहती है। अगर आ, सरकार बनाने के लिए इनके साथ, इन किसी पार्टी के साथ, या तो NC या फिर PDP, इन दोनों में से किसी एक पार्टी के साथ आपको जाना पड़े, तो फिर ये पाकिस्तान का जो मसला है उसमें कैसे आप कॉमन मिनिमम प्रोग्राम लाएंगे?
भारतीय जनता पार्टी की स्पष्ट सोच है कि jammu kashmir की शांति या भारत के किसी भी प्रांत की शांति किसी विदेशी सत्ता के रहमो करम पर नहीं है। हम अपने नागरिकों की सुरक्षा करना जानते हैं और हमने करके दिखाया है। रही बात आप गठबंधन की बात कर रहे हैं, मुझे पूरा विश्वास है कि जिस तरह प्रधानमंत्री मोदी जी ने यहाँ एक विकास का बड़ा खाका खींचा है। आप देखिए 370-35 से जाने के बाद Jammu Kashmir में रेल नेटवर्क, Jammu से आगे कभी रेल नहीं गई थी, और अभी आप अगली बार आइएगा तो दिल्ली से श्रीनगर तक वंदे भारत में आप पहुंचने वाले हैं। कटरा तक वंदे भारत पहुंची है, बारामूला श्रीनगर रेल लिंक जुड़ गया है, लोग उसकी फ़ोटोज़ डाल रहे हैं। स्विट्ज़रलैंड से सुंदर रेल नेटवर्क बना है, बर्फ़ के अंदर लोग, आप कहीं भी नेट पे जाएंगे तो दिखेगा कि श्रीनगर की रेल की कितनी सराहना हो रही।
Jammu के ट्रेड शॉपकीपर्स तो यही कह रहे हैं ना कि गाड़ी तो सर अब रेल नेटवर्क आ गई है कटरा तक, सारे पिलग्रिम सीधा कटरा पहुंच रहे हैं, यहाँ तक तो आते ही नहीं है अब।
ऐसा है कि ये भी एक गलत तरीका लोगों को बताया गया है। कभी भी विकास किसी एक मोहल्ले का या किसी एक शहर का नहीं होता, पूरी स्टेट और कंट्री का होता है। आप अब समझिए ये मैदानी क्षेत्र है, मैदान से पहाड़ में जाना है तो हर चीज़ यहीं से जाने वाली, वो ट्रक में जाए या लिफाफे में जाए। आप भारत के किसी भी पहाड़ पर चले जाइए, मैदान पहाड़ को सामग्री पहुंचाता है, फीडिंग का सेंटर पहाड़ का मैदान होता है। और यहाँ तो उसी स्टेट में मैदान है, उसी स्टेट में पहाड़ है। और आप जीएसटी का आंकड़ा निकाल लीजिए, यहाँ की इनकम टैक्स का आंकड़ा निकाल लीजिए, ट्रेड बड़ा है, ट्रेड बड़ा है। जितना विकास हो रहा है, आप आज प्रधानमंत्री मोदी जी के प्रयासों से Jammu Kashmir टेररिज्म कैपिटल से टूरिज्म कैपिटल बना है। और आप आंकड़े देखिए, आज भारत के दिल्ली को छोड़कर कोई अगर एक एयरपोर्ट है जिस पर सबसे ज़्यादा प्राइवेट प्लेन उतर रहे हैं और टूरिस्ट प्राइवेट प्लेन उतर रहे हैं, तो वो श्रीनगर का प्लेन या Jammu का है। आज हेलीकॉप्टर सेवा सबसे ज़्यादा कहीं इस्तेमाल हो रही थी, यहाँ हो रही। वो टूरिस्ट का जो स्तर है, मैं अगर आप किसी होटल हर से बात करेंगे तो Kashmir के, Jammu के किसी होटल में कमरा नहीं है। हमें लोग फ़ोन करके कहते हैं कि हमें घूमने जाना है, वहाँ कमरा ले दीजिए। और ऐसा है कि पहला बात आपका, मैं माफ़ी चाहता हूँ, आपका विषय गलत है। Jammu Kashmir टूरिज़्म पर सबसे ज़्यादा असर पड़ा है।
आप किसी भी होटल का बड़ी चेन से पूछिएगा कि jammu kashmir के होटल्स पंद्रह परसेंट से ज़्यादा उनमें ऑक्यूपेशन नहीं थी। जिसके पास सौ कमरे वो बीस कमरे रोज़ लगते थे और बीच में ऐसे दिन आते थे आठ आठ महीने बंद। मैं तो इन होटलर्स की मीटिंग की है, इनमें जब तीन सौ सत्तर पैंतीस से गया था तो एक एक से मिला था, तो सबके बैंक्स के इतने इतने कर्जे थे। और आज jammu kashmir का कोई होटल नहीं है जहां निर्माण नहीं हो रहा है, चाहे वो ताज हो, कोई भी एक आप होटल पकड़ लीजिएगा तो आप जाके देखिएगा। टूरिज्म 200% बढ़ा है, टू हंड्रेड।
हाँ, तो वो मैं मना तो नहीं कर रही।
लेकिन ये, ये 2018, 2017 तो अरे बुरहान वानी मरने पर छः महीने kashmir बंद रहा। एक टेररिस्ट के मरने पर पाँच पाँच महीने, चार चार महीने बंद रहता था। टूरिस्ट आता ही नहीं था, टूरिस्ट डरता था। आज गुलमर्ग हो, सोनमर्ग हो, पहलगाम हो, आपके पास इतनी एप्लीकेशन सरकार के पास आ रही हैं होटल बनाने की, टूरिस्ट गाड़ी के लिए। आज प्रधानमंत्री, सॉरी गृह मंत्री जी मिलने आए, यहाँ की जनता से मिले, तो यहाँ नौजवानों के ग्रुप्स आके मिले कि हमें टूरिस्ट बनना है, हमें टूरिस्ट गाइड बनवाइए, हमें गाड़ियाँ चलानी है, हमें टैक्सी के लाइसेंस दीजिए। और हज़ारों टैक्सी लाइसेंस लेकर, क्योंकि वैक्यूम क्रिएट हुआ, इतना कभी सोचा ही नहीं था कि इतना टूरिस्ट आएगा। और अभी तो आने वाले समय में रोज़ पाँच ट्रेनें श्रीनगर पहुँचेंगी, तो एक ट्रेन दो हज़ार यात्री लेके आएगी, दस हज़ार लोगों को रहने के लिए पाँच हज़ार नए कमरे चाहिए। ये विकास की नई गाथा है। आपने कभी श्रीनगर से करगिल या लेह जाना होता था तो टूरिस्ट के लिए कोई रास्ता नहीं था, छः महीने बंद होता था। आज जोजिला टनल बनने लगभग तैयार है, अगले डेढ़ साल में बन जाएगी, कनेक्टिविटी बढ़ेगी। श्रीनगर से मैं जाता रहा हूँ, jammu से श्रीनगर नौ घंटे, वो भी अगर नाइट ड्राइव करेंगे तो नौ घंटे, दिन में बारह घंटे, अगर आप ट्रैफिक में फंस गए तो सोलह घंटे। आज साढ़े चार घंटे में आप kashmir पहुंचते हैं, jammu से kashmir साढ़े चार घंटे में। ये रोड इंफ्रास्ट्रक्चर सोलह सोलह अठारह अठारह किलोमीटर लंबी टनल्स, और केवल मेन रोड पर नहीं, आप किश्तवाड़ डोडा से जाना चाहें, आप jammu पी, पीर पंचाल से जाना चाहें, मुगल रोड से जाना चाहें, बढ़िया रोड्स मिली हैं। ये रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर हमने खड़ा किया। दुनिया का सबसे बड़ा रेलवे ब्रिज kashmir में बना है। ये विकास की नई गाथा है। रही आपने बात, मैं आपकी बात डोडा किश्तवाड़ की बात की आपने, क्या हालात थे आप इससे असेस करिएगा कि जितनी किलिंग्स हुई हैं, मास किलिंग हुई हैं, वो डोडा किश्तवाड़ में हुई। बारात की बारात मार दी, बस में से लोगों को निकाल के मार दिया। जो आप स्टोरी सुनती कि कलेजा निकाल कर भाई को खिलाया गया, अभी भी वो भाई जिंदा है जिसको भाई का कलेजा खिलाया गया। वो चावल खून से रजे हुए जिस माँ को, बेटी को खिलाया गया, आज वो माँ बन गई। वो सारी जो घटनाएं हैं इस, इस क्षेत्र में हुई। आज उस क्षेत्र के अंदर शांति है, आप भी होके आए हैं, नहीं तो आप जाके देखिए।
हमने स्थायी शांति लाई है। आज यहाँ वहाँ विकास हो रहा है। आज jammu kashmir डोडा किश्तवाड़ हो या पुंछ रजौरी हो या पहलगाम हो या गुलमर्ग हो, ये विकास की नई गाथा लिख रहा है। और जो हमने मैनिफेस्टो दिया है कि बिल्कुल पहलगाम जैसा एक शहर हम पुंछ रजौरी में जो थन्ना मंडी के ऊपर सेवन लेक्स हैं, भगवान ने ऐसी सुंदर जगह बनाई है। लेकिन आप सोचेंगे कि आप कह रहे टूरिज्म, वहाँ पर जाने के लिए 16 किलोमीटर रोड ही नहीं है। वहाँ पर शहर बसाएंगे और उसके 100 किलोमीटर के अंदर रेडियस छोटे-छोटे टूरिस्ट प्लेसेस बनाएंगे। मैं पिछले 5 दिन वहाँ था लगातार, हाँ, क्या ज़बरदस्त सीनरीज हैं।
इको टूरिज्म की बात हुई थी।
लेकिन इस jammu रीजन के टूरिज़्म को हमने बढ़ने नहीं दिया।
हम्म।
और मैं ऐसा मानता हूँ, हमने एम्स दिया, सब कुछ दिया, लेकिन पहली बार है कि आप jammu की जनता से पूछिए या kashmir की जनता से पूछिए, बिना पत्थर चलाए मिला है। एम्स के लिए किसी को भूख हड़ताल नहीं करनी पड़ी, कोई संघर्ष नहीं करना पड़ा, रेलवे चाहे उसके लिए कोई धरने पे नहीं बैठा।
congress से जब हमने बात की थी तो उनका प्रतिनिधि कह रहा था कि एम्स क्या बनाया अभी तक, वहाँ पे सिर्फ ओपीडी फैसिलिटीज़ हैं, इतने सालों के बाद भी क्या?
ऐसा है कि आपने 75 साल में एक एम्स बनाया, प्रधानमंत्री modi जी ने हर स्टेट में एम्स बनाया। और मैं आपसे निवेदन करूंगा, यहाँ से 40 मिनट दूर है, एक बार देख के आइए। मैं अभी जेपी नड्डा साहब एज ए हेल्थ मिनिस्टर वहाँ विजिट पे आए थे, तो मैं सौभाग्य से उनके साथ था। इतनी ज़बरदस्त बिल्डिंग बनी है, इतना ज़बरदस्त इंफ्रास्ट्रक्चर बना है, वहाँ ओपीडी भी शुरू हुई है, मेडिकल फैसिलिटीज़ भी शुरू हुई हैं, और एक ऐसा जगह बनी है जहाँ आप पहाड़ से हेलीपैड से भी यहाँ ला सकते हैं, अंदर हेलीपैड बना। आधुनिक एम्स शायद भारत के सभी स्टेट्स में बन रहे हैं, सभी हमारी स्टेट्स हैं, लेकिन jammu kashmir का सबसे आधुनिक बना है। और बारामूला के अंदर एम्स लगभग कंप्लीट होने वाला है। ये बड़ी बात नहीं, आई आई टीज़ बनी है, आपने मेडिकल कॉलेजेस का जाल बिछाया, हमने नर्सिंग कॉलेजेस बनाए, 1000 मेडिकल की सीट बढ़ाने का हमने वादा किया है।
आपके मैनिफेस्टो में अग्निवीर को twenty percent in quota for Agniveer and in J and K government jobs का है और पुलिस रिक्रूटमेंट, ये जनरल कोटा से निकलेंगे या फिर स्पेशल कोटा है कि क्या करने वाले हैं?
ऐसा है कि अग्निवीर जिस कास्ट से आएगा उस कास्ट में यहाँ आने पर उसको पहले आरक्षण मिलेगा। jammu kashmir एक को हम बाकी जगह के साथ नहीं देख सकते। यहाँ हमने वीडीजी बनाई है, विलेज डिफेंस कमेटीज ग्रुप्स बनाए हैं, और ये फार्मूला वाजपेयी साहब लेके आए थे और वही फार्मूले को हम आगे बढ़ा रहे हैं। आज हर गांव के अंदर हमारी विलेज डिफेंस ग्रुप्स जो हैं वो बैठे हैं, उसमें हिंदू भी हैं, मुसलमान भी हैं, सिख भी हैं, जो गांव में रहते हैं उनको ट्रेंड करके वहाँ पर स्थापित किया ताकि आतंकवाद के समूल नाश में गांव की भागीदारी, कोई बाहर से आपकी रक्षा नहीं करेगा, वो आपके साथ पुलिस है, सिक्योरिटी सुरक्षा बल हैं, लेकिन आपके पास वहाँ पर आपके पास भी हथियार हैं, आप अपने ट्रेंड लोग अपने गांव की रक्षा करेंगे।
तो ये अग्निवीर गांव जाके वीडीसी में होंगे?
नहीं, अग्निवीर आके सुरक्षा बलों में जाएंगे, अग्निवीर आके पुलिस में जाएंगे। अग्निवीर जॉब्स में उनको ट्वेंटी परसेंट का हमने रिजर्वेशन।
तो वीडीसी से जाएंगे?
नहीं, अग्निवीर से जाएंगे। वीडीसी मैंने वैसे बताया कि सुरक्षा के लिए हमने वीडीजी एक बहुत बड़ा फार्मूला है जो jammu kashmir की स्थायी सुरक्षा में उसने बहुत बड़ी भूमिका अदा की है।
हम्म हम्म
अब तो फारूक साहब उसका भी विरोध करते हैं, ये सुरक्षा बलों का विरोध करते हैं।
but video विलेज डिफेंस ग्रुप्स के अ, अगर अगर ना हो तो जो बॉर्डर एरियाज हैं उनके लिए तो बहुत दिक्कत हो जाएगा ना।
आप हालात देखिए, ऐसे ना बहन, आप बॉर्डर के ऊपर एक खेत का आधा हिस्सा पाकिस्तान में, एक पहाड़ी का पानी, आधा पानी पाकिस्तान में है, सामने पाकिस्तान है, तो आपको अपनी रक्षा खुद करनी है।
जी जी।
और ये एक अच्छा फार्मूला है और पिछले तेईस चौबीस साल में इसने
तो फारूक अब्दुल्ला ने कहा मना किया इसके बारे में?
फारूक अब्दुल्ला साहब तो बार बार विरोध करते हैं, वो कहते हैं जरूरत नहीं है। आज भी उन्होंने अपने मैनिफेस्टो में कहा है कि ये ग्रुप्स क्यों बनाए गए हैं। अब वो तो सुरक्षा बलों का भी विरोध करते हैं। आप बताइए, आज jammu kashmir सुरक्षित है, आम नागरिक घूम सकता है। पहले तो सुरक्षा बलों पर हमले होते थे, जो पत्थरबाज हैं उनको पत्थर मारते थे।
हम्म हम्म।
आज स्थायी शांति है। मैं omar abdullah साहब ने एक अपनी ट्वीट किया था कि वो घर से पैदल ऑफिस गए हैं, शायद ये उनके लिए बड़ी घटना है। आप अपने घर से कई बार ऑफिस गए होंगी, बाजार में घूमने गए होंगी, शॉपिंग करने होंगी, ये कोई घटना नहीं है आम नागरिक के लिए, क्योंकि omar abdullah साहब जब पालने में थे तब से उनके साथ सिक्योरिटी है, और आज उनको पहली बार ऐसा वातावरण मिला है कि वो पैदल चल सकते हैं, इसलिए वो ट्वीट कर रहे हैं।
आप बार बार मुफ्ती परिवार या अब्दुल्ला परिवार के बारे में कह रहे हैं, लेकिन श्रीनगर में जब हमारी टीम थी वहाँ पे तो वो लोग तो यही कह रहे हैं कि BJP चाहे जो भी कहे, बात तो वही हो गई ना, उन्होंने तो कोई ऑप्शन दिया नहीं है। अब यही दो परिवार हैं, फिर से लड़ रहे हैं और फिर से सारी मीडिया उनके साथ है, सारे सारी भीड़ उनके साथ है और अ, शायद वोट भी उन्हीं के पास पड़े।
आपको गलत लोग मिले हैं, जिन लोगों ने omar abdullah को हराया, जिन लोगों ने डीडीसी में साढ़े पाँच लाख लोगों ने उनके खिलाफ वोट किया एक गठबंधन बनाने के बाद, मतलब एक एक अपने सामने लड़ने वाले लोग, सीपीआई और congress एक ही ग्रुप में, PDP और जेकेएनसी एक ही ग्रुप में, congress उसी ग्रुप में, पीसी उसी ग्रुप में, एलडीएफ उसी ग्रुप में, फिर जनता ने साढ़े पाँच लाख खिलाफ वोट दिया।
पर ये सिर्फ श्रीनगर की बात नहीं है, दिल्ली के जो पत्रकार हैं जो और ओपिनियन पीस जो लिखते हैं,
वो लुटियन जोन में बैठकर वो कॉफ़ी पीते हुए उन्हें लगता है jammu kashmir.
जो खान मार्केट गैंग ही कह दीजिए आप, वो भी कहते हैं कि राम माधव जी को भी इसीलिए वापस ले आया गया है ताकि आ, मतलब इन दिस इक्वेशन, ताकि अगर ज़रूरत पड़े तो he can open talks with PDP and J NC.
ऐसा है कि बिना PDP बिना एनसी सरकार बनेगी और jammu kashmir का मुफ्तीज और अब्दुल्ला गांधी नेहरू परिवार के पेट से पैदा हुआ व्यक्ति ही मुख्यमंत्री नहीं बनेगा। ये भी बात इस बार टूटेगी कि बाहर से कोई आम jammu kashmir का नागरिक मुख्यमंत्री बनेगा। और राम माधव जी हमारे वरिष्ठ नेता हैं, उन्होंने jammu kashmir में बहुत काम किया है, उनके एक्सपीरियंस का पार्टी jammu kashmir में प्रयोग कर रही है, क्योंकि गड़बड़ाहट चल रही है, हड़बड़ाहट है एनसी में, PDP में। एनसी कह रही है PDP बिक रही है, PDP कह रही है एनसी बिक रही है, दोनों मिलके कह रहे हैं congress बिक रही है, चारों मिलके कह रहे हैं वो पीसी बिक रही है, पीसी कह रही है। आपको ऐसा क्या डर है? क्योंकि जनता, हमने वहाँ उम्मीदवार खड़े किए हैं, BJP ने अपना सब्स्टिट्यूट बन के सामने आई है, हमने अपने उम्मीदवार खड़े किए हैं। आप किसी नेता का सामने बोलिए हमारा उम्मीदवार चुनाव लड़ रहा है और पूरी मजबूती से चुनाव लड़ रहा है। शायद एनसी के झंडे आपको जितने दिख रहे होंगे उतने ही झंडे BJP के, उतने ही कार्यक्रम BJP के हो रहे हैं। प्रधानमंत्री स्वयं जा रहे हैं kashmir में प्रचार करने, हमारी सारी लीडरशिप वहाँ प्रचार कर रही है।
एनसी और PDP के जो नेता जब वोट मांगने जा रहे हैं तो कह रहे हैं होशियार रहना, हमारा आ, हमारे देश में एक ही मुस्लिम मेजॉरिटी राज्य है और वहाँ पर भी BJP जो है हिंदुत्ववादी लोगों को लाना चाहती है और सरकार जो है हिंदुत्व पे चलेगी यहाँ पर।
अभी तक यही मानसिकता परोसी गई। jammu kashmir के नागरिकों को पाँच लाख का मेडिकल इंश्योरेंस हमने दिया, हिंदू को दिया कि मुसलमान को दिया? हमने नागरिक को दिया। उसको हम सात लाख कर रहे हैं, हिंदू को दे रहे हैं कि मुसलमान को दे रहे हैं? हम यहाँ की बेटी को अठारह हज़ार रुपया सालाना दे रहे हैं, वो हिंदू की बेटी को दे रहे हैं, सिख की बेटी को दे रहे हैं कि मुस्लिम बेटी को दे रहे हैं? हम विधवा पेंशन छत्तीस हज़ार कर रहे हैं, हर गरीब को मकान दे रहे हैं, पाँच मरले ज़मीन दे रहे हैं, हिंदू को दे रहे हैं कि मुसलमान को दे रहे हैं? jammu kashmir के नागरिक को दे रहे हैं। अब ये एजेंडा हिंदू मुस्लिम लड़ाई झगड़ा, अब jammu kashmir आगे बढ़ चुका है, इन चीज़ों से बहुत आगे निकल चुका है। आपने स्टेटहुड की बात कही, ये सब स्टेटहुड की बात कही। अरे प्रधानमंत्री जी ने खुद देश की सदन में, खुद गृह मंत्री ने देश की सदन में स्टेटहुड देने की बात कही है, तो स्टेटहुड तो मिलना ही है, घोषित हो चुका है। जो चीज घोषित हो चुकी है उसकी मांग क्यों कर रहे हैं?
क्योंकि जो स्टेटहुड वो कह रहे हैं कि जो स्टेट, जिस स्टेटहुड के बारे में आप कह रहे हैं उसके कॉन्टोर्स ऐसे होंगे कि जो मुख्यमंत्री बनेगा उसको कटोरा लेके जाके मांगना पड़ेगा कि क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा।
ऐसा है कि भारत संघीय ढांचा है, ये स्टेटहुड मांग रहे हैं कि स्वायत्तता मांग रहे हैं? क्योंकि इन्होंने विधानसभा में ऑटोनॉमी का बिल लाए थे।
कभी भी नहीं मिल सकती। वो सपने में भी मुंगेरी लाल का हसीन दस बार भी अब्दुल्ला पैदा हो जाएं तो जो उनके मन में ऑटोनॉमी, स्वायत्तता, पाकिस्तान, चाइना, ये एजेंडे जो चलते रहते हैं वो पूरे नहीं हो सकते। ये वो चला गया मौसम जब देश के अंदर कमज़ोर सरकारें थी, ये नरेंद्र modi की सरकार है, ये सपना कभी पूरा नहीं हो सकता। और आप भूल रहे हैं, उन्होंने अपने मैनिफेस्टो में एक बात और कही है कि हम आरक्षण वापस लेंगे, पहाड़ियों का आरक्षण वापस लेंगे, गुजरों रिव्यू का मतलब, जब इंटरव्यू में उनसे पूछा गया उसी समय मैनिफेस्टो के, तो उनका मतलब ज़्यादा मिला है, हमने पहाड़ी को दिया है गुज्जर से छीने बिना।
नहीं, वो उन्होंने रिव्यू कहा है वापस।
एससी, आप बताइए, वाल्मीकि एससी यहाँ रह रहा है, उसको वोट का अधिकार नहीं, नौकरी का अधिकार नहीं, उसे आरक्षण का अधिकार नहीं, हमने दिया है। यहाँ महिला को अधिकार नहीं, यहाँ की बेटी ब्याह के साथ लगते पठानकोट चली जाए बारह किलोमीटर दस किलोमीटर पे, उसके अधिकार खत्म। यहाँ आरटीआई का अधिकार नहीं, आप पूछने का अधिकार नहीं। अब आप तो बिल लाते हैं सदन में, ऑटोनॉमी चाहिए, स्वायत्तता चाहिए, यही लाए थे ना फारूक अब्दुल्ला साहब। तो इनकी सोच अभी तक पाकिस्तान, चाइना, स्वायत्तता, भारत में पूर्ण विलय नहीं हुआ, ये बासी एजेंडे हैं। ये अब ये बासी एजेंडे, बासी कड़ी में उबाल नहीं आना है, ये उनको अपने मन से निकालना ही पड़ेगा। अगले सौ साल भी तीन सौ सत्तर पैंतीस से वापस नहीं आएगी, नहीं आएगी, नहीं आएगी।
श्रीनगर, jammu kashmir, अगर आ, इतनी सुरक्षा, इतना सुरक्षा का जो माहौल जो आप कह रहे हैं कि it is all safe and secure, आप तो कह रहे हैं सब कुछ ठीक है, टूरिज्म भी आ रहे हैं, देश के कोने-कोने से लोग आ रहे हैं, it's such a peaceful state, अगर ऐसा हाल है तो फिर वाई इज़ इट दैट जो कश्मीरी माइग्रेंट्स हैं, हिंदू, कश्मीरी हिंदूज अभी भी वापस नहीं जा पा रहे हैं, जो पंडित जो यहाँ से भगाए गए थे kashmir से, जिन्हें मार काट कर जिनकी फैमिलीज़ को धमकाया गया था, रेप और मर्डर्स हुए थे, और वो वापस क्यों नहीं जा सकते?
तीन प्रश्न पूछे अपने आपने, बात तीन, तीन प्रश्न आपने पूछे हैं।
वाई इज़ इट? जी, जैसे
ऐसा है कि वातावरण वहाँ ठीक है, मैं नहीं कह रहा, तथ्य कह रहे हैं, प्रमाण बोल रहा है। फारूक अब्दुल्ला साहब को बोलिए दो हज़ार दो की अपनी किसी सभा की फ़ोटो डालें, दो हज़ार आठ की डालें, दो हज़ार चौदह की डालें और आज की डालें। कभी वो फ्रीली घूम पाए थे, कभी रोड शो किया था, कभी उन्होंने घूमे थे, कभी महबूबा बहन घर से निकली थी, कभी मुफ्ती बहन का कोई भी प्रतिनिधि घर से बाहर निकला था चुनाव में, क्या वोटिंग में लाइनें लगी थी? ये बदलाव है, ये बदलाव दिख भी रहा है और प्रमाणित भी है।
जी बिल्कुल।
दूसरा आपने कहा कि कश्मीरी पंडित, ऐसा है कि आप इस जख्म को आपने टच किया तो मैं पूछना चाहता हूं कि एक लाख साठ हजार कश्मीरी पंडित जनवरी 1990 में वहां से निकले, मुख्यमंत्री कौन था? फारूक अब्दुल्ला साहब मुख्यमंत्री थे। देश का गृह मंत्री कौन था? कश्मीरी मुफ्ती साहब देश के गृह मंत्री थे। जिन लोगों की ड्यूटी थी माइग्रेशन रोकने की, और Kashmir में जगह जगह लिखा गया था Kashmir बनेगा पाकिस्तान, कश्मीरी पंडितों के बिना कश्मीरी पंडितानियों के साथ। ये मैं हिंदी में बोल रहा हूँ, वहाँ कश्मीरी में लिखा गया था। Kashmir छोड़ो, Kashmir तीन शब्दों का है कि यहाँ तो इस्लाम स्वीकार करो, या हमारे एजेंडे पे चलो, या Kashmir छोड़ो। एक लाख साठ हजार सर्द रात चिले कलां चलता है वहां, उसमें बस, गाड़ी, कार, टेम्पू, ट्रक अपना सामान गठरी उठा के वापस आएंगे। मुख्यमंत्री कहाँ थे? आज फारूक अब्दुल्ला साहब की आंखों में घड़ियाली आंसू आ रहे हैं, मुफ्ती बहन घड़ियाली आंसू दे रही है, दो लाइनें आपने लिख दी, किरदार क्या है आपका? सदियों से कश्मीरी पंडित और कश्मीरी मुसलमान इकट्ठा रह रहा था, कश्मीरी सिख इकट्ठा रह रहा था। एक लाख साठ हजार देश, आजाद देश में देश के नागरिक विस्थापित हो गए, आज भी उन्हें विस्थापित माना जाता है। इनके दिल में भी उस समय भी रक्षक भक्षक बन गए और साइलेंट पलायन होने दिया। कश्मीरी पंडितों का वापसी होगी, हमने टीकालाल टिकलू पुनर्वास योजना की घोषणा की है। मैं एक एक शब्द आपको बता सकता हूं, लेकिन कई चीज़ें हैं जो हमें कैमरे पे नहीं कहनी चाहिए।
पर सर 10 साल हो चुके हैं आपकी सरकार को, ये 11वां साल है, अभी भी कश्मीरी पंडित जो हैं, कुछ माइग्रेंट्स हैं, देश के बाकी हिस्सों में वो रह रहे हैं, ये नहीं कह रही क्योंकि वो एक एंटरप्राइजिंग कम्युनिटी है, उन्होंने कहीं पे डॉक्टर हैं, कहीं पे इंजीनियर हैं, कुछ लोग देश के बाहर भी चले गए हैं, वहाँ पे भी वो समृद्ध परिवार में हैं अब। लेकिन एक घाव तो होता है ना, अभी तक एक वाइट पेपर तक नहीं निकला। आप फारूक अब्दुल्ला को घोषित कराइए, आप मुफ्ती साहब को कह दीजिए कि वो होम मिनिस्टर थे, उनके दौरान भी ये हुआ था, किसी का नाम तो लीजिए कि ये हुआ था जेनोसाइड।
नहीं तो कह रहा हूं उनके समय में हुआ था, और ये मैं नहीं कह रहा, ये तो हिस्टोरिकल डॉक्यूमेंट है। हमने संकल्प पत्र में इसके ऊपर वाइट पेपर लाना, दोषियों को प्रदर्शित करना कि किस किस के कारण हुआ था, और उसको गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट बनाकर उन पर कार्रवाई करने का वादा किया।
तो जब तक आप जी कब तक होगा ये?
आप सरकार बनने दीजिए, आपको जो जो हमने कहा है वो आज तक हुआ है, चौबीस तक जो modi जी ने कहा है वो हुआ है, और ये भी होगा, ये modi की गारंटी है।
चाहे अगर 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 राज्य सरकार में आपकी पार्टी नहीं आती तब भी ये होना चाहिए ना।
ऐसा है कि मेरे को पूरा विश्वास है कि jammu kashmir की जनता प्रधानमंत्री modi जी को आशीर्वाद देगी, क्योंकि वो अब टेररिज्म नहीं चाहती।
तो जो ये तो हिंदुओं की बात हो गई, मैं मुसलमान कौम के बारे में भी बात करूंगी। जो मुसलमान हैं, अगर क्या वो सुरक्षित महसूस करेगा अगर आपकी पार्टी सरकार में आती है तो? क्योंकि जो हिंदुत्ववादी कमेंट्स आते हैं।
बहुत अच्छी बात आपने कही।
मैं आपसे निवेदन करूंगा, एक अच्छी डिबेट रखिए, एक कुर्सी और लगाइएगा, उमर साहब को और बहन मुफ्ती को भी बुलाइएगा। 2019 से लेकर 2024 हम सीधे तौर पे सरकार चला रहे हैं। सिविलियन किलिंग्स, पुलिस द्वारा सिविलियन किलिंग, इन दोनों के 5 साल और उसके 3 साल कंपैरिजन करिएगा। 2 घटनाएं हुई हैं हमारे कार्यकाल में जहां निर्दोषों को ऊपर सुरक्षा बलों ने कहीं हत्या की, एक में आर्मी थी, दोनों जगह पर्चा रजिस्टर्ड हुआ है, दोनों जगह कार्रवाई है, दोनों जगह सजा मिल रही है। हमने विश्वास पैदा किया। आपने जो कहा मुस्लिम नहीं, हमारे लिए नागरिक है, चाहे वो हिंदू है, चाहे मुसलमान है, चाहे सिख है, वो भारत का नागरिक है। उसकी सुरक्षा भारत सरकार की जिम्मेवारी है और हम उस जिम्मेवारी पर पूरी तरह दृढ़ निश्चय से काम कर रहे हैं। एक भी घटना किसी सिविलियन को किलिंग की नहीं हुई। और आपको मैं, अ, आप पता भी करिएगा, एक जानकारी दे रहा हूँ, आज अगर कोई नया लड़का टेररिस्ट बनता है और वही कहीं किसी जगह घटना में दिखता है तो उसको इनकाउंटर, चाहे हमारे इनकाउंटर के लोगों के ट्रैप में है, लेकिन उसके माँ बाप को बुला के कहा जाता है आप सरेंडर करिए। और ऐसी दर्जनों घटनाएं हैं जहां अभी नौजवान जिसने गलती से फुसला कर इन जैसे जहरीले भाषण सुनकर इन नेताओं के खुद को इनके बच्चे लंदन में पढ़ते हैं, विदेशों में पढ़ते हैं, और यहाँ के बच्चों के हाथ में ए के फोर्टी सेवन। जिहाद में इनके परिवार से क्यों नहीं निकला कोई? इतने लंबी लिस्ट है दोनों तरफ से मरने वालों की, भारत सरकार के, भारत के नागरिकों के भी और पाकिस्तान से आए लोगों के भी, दोनों तरह से। कहीं भी इनका परिवार का क्यों नहीं कोई शहीद हुआ? ना सुरक्षा बलों में शहीद हुआ है ना उधर, क्योंकि ये तो लंदन पढ़ते हैं, यहाँ के बच्चों के हाथ में ए के फोर्टी सेवन। दर्जनों बच्चे वहाँ से बाहर आए हैं, हथियार छोड़ के आए हैं, अपने माँ बाप के पास गए हैं और अपना जीवन जी रहे हैं। ये शुरुआत की है, इसी से विश्वास पैदा हुआ। जो आपको वोटिंग में लाइन दिख रही है, जहां एक क्रम दिख रहा है कि यार ये बारामूला, ये है अनंतनाग है, ये शोपियां है, लोग लाइन में खड़े होकर वोट कर रहे हैं। यहाँ तो पोलिंग के लिए लोगों को ढिंडोरा पीट के लाना पड़ता था, सरकारी एम्प्लॉइज पर प्रेशर डालना पड़ता था जाके वोट करिए, और वोट जिसके हाथ पे निशान होता था वो घर नहीं जाता था। और आज लोग अपनी सेल्फी डाल रहे हैं वोट करने के बाद। ये बदलाव प्रधानमंत्री मोदी जी लेके आए हैं और ये स्थायी बदलाव है, ये आगे बढ़ेगा, रुकेगा नहीं।
तरुण जी, एक और बात मैं पूछना चाहती थी कि एक पत्रकार हैं जिनसे हमने बात की, उन्होंने कहा कि, अ, जो ये, अ, कुछ जमात के लोग जो इलेक्शन लड़ रहे हैं, अ, उन्हें ये, अ, सुझाव आया था शायद पाकिस्तान से कि आप जो हैं ये अलगाववाद की बातें ना करें, आप चुपचाप इलेक्शन लड़िए, आप एक बार, अ, लेजिस्लेचर में चले जाएंगे, डेमोक्रेसी का इस्तेमाल करके, डेमोक्रेसी के जो रास्ते हैं उन्हें इस्तेमाल करके आप लेजिस्लेचर में जाके फिर हमारा एजेंडा चलाइए।
ऐसा कि मैं पहली बात उस पत्रकार से मैं नाम नहीं पूछता, उनको पाकिस्तान से कौन कॉल करके ये बताता है वो ज़रूर बताएं, जो आपको ये बात बताते हैं कि उनके पाकिस्तान से क्या तार जुड़े हैं। और दूसरी बात, डेमोक्रेसी लोकतंत्र में भारत का चुनाव सिस्टम जो है बहुत साउंड प्रूफ सिस्टम है। जो व्यक्ति भारत के संविधान की शपथ लेकर कि मैं भारत के संविधान, प्रभुसत्ता, अखंडता, एकता और भारत का नागरिक है, वो चुनाव लड़ सकता है। ये मैं मैं समझता हूँ भारत के लोकतंत्र की जीत है कि जिन्होंने हथियार पकड़े थे अब हथियार छोड़कर लोकतंत्र में आ रहे हैं।
वो तो एस एस गिलानी ने भी तो ये दिया था और फिर भी किया था।
ऐसे गिलानी तो बंद का फतवा देता था, गिलानी तो बायकॉट का फतवा देता था,
तो मैं ये कह रही हूँ कि उन्होंने भी संविधान की शपथ लेके ही वो भी आए थे, वो भी एमएलए थे, और उसके बाद उन्होंने क्या किया?
पर एमएलए रहकर आपको मानना पड़ा। और अब वो 370 35 ए वाला jammu kashmir नहीं है कि जहां फारूक अब्दुल्ला ऑटोनॉमी की बिल की बात करेंगे, जहां स्वायत्तता की बात करेंगे। और मैं समझता हूँ कितना दुर्भाग्य था कि 2004 से 14 10 साल congress की सरकार थी। rahul gandhi तो वैसे आए नहीं, वो हमारे समय में ही दोनों बार आए हैं। स्नोबॉल भी दोनों बहनों ने खेला, भाई बहन ने खेला, दोनों ने स्कूटर भी चलाया, स्नो स्कूटर भी चलाया, वो भी हमारी सरकार का समय है। लेकिन मैं दीदी यहाँ आपका ध्यान लाना चाहता हूँ, 2004 से 14 10 साल क्या होता था? टेररिस्टों को अटैची पहुंचाए जाते थे, रेड कारपेट बिछाए जाते थे। अरे एक व्यक्ति टीवी के कैमरे पे कह रहा है कि मैंने मारे नौसेना के ऑफिसर, मैंने कश्मीरी पंडित मारे, वो अस्थाई रह रहे थे। और वही बात उसने कही जो बात शेख अब्दुल्ला कहते थे कि इसका स्थायी ये भारत में विलय ही नहीं है, तो कैसे नहीं, मेरे को क्यों वहाँ बैठे थे, भारत की सेना के लोग हैं। उसके लिए रेड कारपेट बिछाया जाता है, चार्टर्ड प्लेन भेजा जाता है। प्रधानमंत्री सरदार मनमोहन सिंह देश के प्रधानमंत्री थे, होंगे कांग्रेस, हाँ यासीन, उसके साथ फोटो शूट किया जाता है और वो फोटो दुनिया भर के मुस्लिम देशों में भेजी जाती है, पूरे विश्व में भेजी जाती है कि भी हमारे, अरे टेररिस्टों से संबंध होना ये लोकतंत्र की जीत है कि हार है।
यासीन मलिक की बात कर रहे हैं।
और आज जिनके हाथ में बंदूक थी या जेल में है या कब्र में है, कितना फर्क है। ये रेड कारपेट बिछाने वाली संस्कृति आप क्या कर रहे हैं आतंकवादियों को महाम, फिर उसी को देखकर लोग कहते यार ये रास्ता ठीक है, बंदूक पकड़ो, सेना के जवानों को मारो, प्रधानमंत्री के साथ फोटो शूट करो, हर महीने अटैची भी आएगा। और आज उसे समझ आई है कि देखिए छः महीने बंद रहा, चार महीने बंद रहा, आठ महीने jammu kashmir बंद रहा। आज उसे समझ आता है कि बंदूक नहीं, माउस पकड़ना पड़ेगा, टैबलेट पकड़ना पड़ेगा, लैपटॉप पकड़ना पड़ेगा। आज I S, I P S बन रहे हैं, डॉक्टर बन रहे हैं, और फारूक अब्दुल्ला साहब तो रिजर्वेशन रोकने की बात कर रहे हैं। मैं आज आपके मंच पे कह रहा हूँ कि उनका ये मंसूबा congress ने भी क्लियर नहीं किया।
एक भी हाथ नहीं लगाने देंगे। दस बार भी सरकार इनकी अब्दुल्ला पैदा हो जाए, ना आरक्षण खत्म होगा, ना आतंकवाद आएगा, ना स्वायत्तता आएगी। ये सपना भूलें, महबूबा बहन भी भूलें, ये मुंगेरी लाल का सीन सपना स्वायत्तता का, पाकिस्तान का, चाइना का, 370 35 से आने का, दोबारा अत्याचार करने का, ये सपना नहीं आए पूरा होगा। ये हम रिजर्वेशन छीन लेंगे। कभी जाके वाल्मीकि बस्ती में देखिए, दीपावली थी उनके घर पे कि सत्तर साल से झाड़ू के अलावा वो नौकरी नहीं कर सकता, चाहे वो डॉक्टर बन जाए। उसके पास यहाँ चार पीढ़ियों से रह रहा है, अंग्रेज लेके आए थे, चार पीढ़ियों से रह रहा है, उसके पास आ, उसके पास आइडेंटिटी कार्ड ही नहीं है यहाँ का, वो बना नहीं सकता है। और पीओजेके से आए विस्थापित मर रहे हैं, किसी ने ध्यान नहीं दिया। आप पाकिस्तान से वो इसलिए भारत नहीं आया कि वहाँ पर्यटन करने आया है, वहाँ उसको मारा गया और हमारी सरकार ने, देश की सरकार ने बसाया है। आपने कभी उनके बारे में सोचा ही नहीं। जो कश्मीरी, बड़ा ध्यान से सुनिएगा, जो पीओजेके बन गया, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड jammu kashmir बन गया, हमारा जम, हमारी ज़मीन है वो, हमारे, हमारी मातृभूमि है, कन कन हमारा है। लेकिन उस कन कन ज़मीन में रहने वाले लोग जो विस्थापित होकर यहाँ आए, उन्हें kashmir में क्यों नहीं बसाया कश्मीरियों को? वो कश्मीरी बोलते हैं, अब jammu में ठहरे हैं, देश में जगह जगह पर घूम रहे हैं, क्योंकि एक ही नैरेटिव था कि ये जिंदा रखना है कि jammu kashmir भारत का, भारत में उसका पूर्ण विलय नहीं हुआ है और उसके लिए 370 चाहिए, 35 ए चाहिए। यहाँ रहने वाले जो बाहर से आए हैं, फौजी हैं, ऑफिसर हैं, आईएएस हैं, जो भी हैं, वो विदेशी हैं। ये नैरेटिव चलाया गया सत्तर साल।
तरुण जी, एक सवाल आप, आपने rahul gandhi का जिक्र किया इसलिए पूछ रही हूँ कि आपने कहा कि rahul gandhi और प्रियंका आए थे। एज अ पॉलिटिशियन आपको लग, मतलब आरंट यू सरप्राइज कि इंडिया अलायंस का कोई भी व्यक्ति यहाँ पर कैंपेन करने नहीं आया jammu kashmir में इस चुनाव में? वो बाकी राज्य में जाते हैं, लेकिन jammu kashmir के चुनाव में चाहे ममता जी हों या या अरविंद केजरीवाल हों, जो बाकी सदस्य हैं इंडिया अलायंस के, कोई भी नहीं आया कैंपेन करने के लिए। ऐसा क्यों?
ऐसा है कि ये तो वैसे जवाब वो दे सकते हैं, उन्हें पता है ये ज़मीन, ये सोच जो है वो नेगेटिव सोच है। इस ज़मीन पर अब वो नेगेटिव सोच नहीं चलेगी, अलगाववाद की सोच नहीं चलेगी। jammu kashmir अब उस एजेंडे से बहुत आगे बढ़ चुका है।
नहीं, पर इंडिया अलायंस जो है वो यहाँ क्लिक नहीं किया jammu kashmir में?
ये इंडिया अलायंस यहाँ एक एक्सपायर्ड इंजेक्शन है, एक्सपायर्ड। आप देखिए ना, लगातार लगा है, तीन बार तो मैंने अपनी आंखों से देखा, डीडीसी चुनाव में देखा, उससे पहले पंचायत चुनाव में देखा, उसके बाद लोकसभा चुनाव में देखा। ये
पर लोकसभा चुनाव में यहाँ Jammu में congress का वोट शेयर तो बढ़ा है।
उनतीस सीटें हम जीते हैं पहली बार। आज तक का हमारा आंकड़ा 2024 में, 2014 में 25 सीटें था, हम 36 लड़े, 29 जीते। अब आप कोई किसी को सपना लेने से रोक नहीं सकता।
आप आपको नहीं लगता कि Jammu के लोग थोड़ा बहुत नाराज हैं?
Jammu के, Jammu के ऐसा है कि jammu kashmir के लोग, आप दीदी आप बताइए, आप किसी ज़माने में आपके यहाँ एक बड़ी फाइल लेके बैठती, आप टैब लेके बैठी हैं, आपने यहाँ से मेल डालती हैं, वहाँ से आता है, आपका पत्रकार आगे जहाज़ से वीडियो रिकॉर्ड करके भेजता था।
दरबार मूव जो है वो बंद हो गया।
आज सब कुछ कंप्यूटराइज हुआ है, तो क्यों करोड़ों रुपए स्टेट के वो जो पुल बनाने के लिए, बच्चों को नौकरी देने के लिए, उनकी पढ़ाई के लिए खर्च होने चाहिए थे, वो बाबुओं की फाइल और ट्रकों में ढोकर यहाँ लाने के लिए क्यों? और दूसरी बात, आज आप, आज भी दरबार, दरबार मूव होता है, लेकिन अब फाइलें जाती हैं लैपटॉप से, इंटरनेट से। और jammu kashmir में Jammu के नागरिक अपना प्रमाण, यही बातें इन्होंने की थी तो हम उनतीस सीटें जीते थे, क्योंकि इनके पास एजेंडा ये बताने को है नहीं कि आपका स्वायत्तता पर स्टैंड क्या है। बताएं ना omar abdullah साहब, बताएं। 370 और 35 से चुप हैं, अब गहरी चुप्पी में चले गए हैं। कश्मीरी पंडितों पर आपने जो अत्याचार किया उस पर आप चुप हैं, क्यों चुप हैं? बताएं ना कि आपके पिताजी मुख्यमंत्री थे, मैंने एक कंक्लेव में उनसे बातचीत की तो उठ के चले गए। तो बता दो, हमें तो डेट पूछ रहे हैं कि इस डेट तक मुख्यमंत्री कौन था। आप कभी गूगल पर जाकर जो जगमोहन यहाँ के राज्यपाल थे, जो उन्होंने लेटर्स लिखी हैं राजीव गांधी जी को एज ए प्राइम मिनिस्टर, क्योंकि उन्नीस सौ उन्नानवे नवंबर तक, 1989 नवंबर तक वो प्रधानमंत्री थे, कि kashmir में क्या हो रहा है और फारूक अब्दुल्ला क्या कर रहे हैं और किस तरह बाहर से लोगों को बुलाया जा रहा है और यहाँ के लोगों को बाहर भेजा जा रहा है। एक सरकार पूरी तरह रिवोल्ट करा रही है। ये डॉक्यूमेंट है जगमोहन के, आप पढ़िए, आपको ध्यान में आएगा कि इन तीन परिवारों ने दहकते हुए शोलों पर jammu kashmir को फेंका। इन्होंने, आप एटीज से कभी पता करिए, इससे पहले कभी jammu kashmir में घटना हुई? पॉलिटिकल लड़ाई, नैरेटिव फैलाने की बात वो करते थे, लेकिन हाईकोर्ट का जज मार दिया गया, टीकालाल टिपलू की हत्या हो गई, कश्मीरी पंडितों की लाशें गांव के बाहर पेड़ों पर टांग दी गई, घरों के बाहर स्लोगन लगा दिए गए, नाम तक लिखे गए कि अपनी पत्नी सुनीता और अपनी बेटी रेखा को यहाँ छोड़ के जाना। तो आदमी रात को सो पाएगा? मुख्यमंत्री कौन था? गृह मंत्री कौन था?
लोग अपनी बेटियों को कंबलों में छुपाकर, बच्चियों को कंबलों में छुपाकर, ट्रकों में बैठकर यहाँ पहुँच गए। और Jammu में नर्क,
पर वो ही कश्मीरी पंडित कहते हैं कि हाँ, अब्दुल्लाज ने गलत किया, मुफ्तीज ने गलत किया, दे वर इन चार्ज, लेकिन वही BJP जो हमारी बातें उठाते हैं वो राजनीतिक फ़ायदे के लिए उठाते हैं, क्योंकि उन्होंने अभी तक हमारी रिहेबिलिटेशन पूरी नहीं की। जब तक एक एक पंडित अपने घर वापस नहीं चला जाता तब तक हम यही कहेंगे कि BJP जो है अपनी ज़ाती मुफाद के लिए, अपने पर्सनल एम्बिशन के लिए, पॉलिटिकल एम्बिशन के लिए हमारी बातें उठाते हैं।
आप एक बात देखिए, मैं गारंटी से कहता हूँ, वचनबद्धता से कहता हूँ, एक एक कश्मीरी पंडित वापस जाएगा। ये भाजपा नहीं, देश की कमिटमेंट है, देश की कमिटमेंट है। ये हमारे ऊपर एक काला धब्बा है कि देश का नागरिक इसलिए कि वो पंडित है या हिंदू है उसको विस्थापित होना पड़ रहा है। किसी भी धर्म का हो उसका पलायन नहीं होना चाहिए। और ये पलायन एक हमारे लिए ब्लैक स्पॉट है और ये निश्चित रूप से हमने इसमें भी संकल्प लिया है। हम उसके लिए योजनाएं बनाएंगे। हमने उसके लिए बहुत काम किया है, बहुत काम किया है। आज सबसे बड़ा काम वहाँ था शांति लाना, वहाँ पर ये जाके रह सकें उसके लिए कॉलोनीज बनाना, वो पीएम पैकेज बनाना, वो सब काम हमने किया है। और आज पिछले पाँच सालों में हम कह सकते हैं कि उस जो हमने रास्ता तय किया था एक माइलस्टोन तक हम पहुंचे हैं, लक्ष्य तक पहुंचेंगे। लेकिन ये कमिटमेंट है कि एक एक कश्मीरी पंडित अपने घर जाएगा।
जी
हमने कानून बनाया कि जिनसे मकान छीन लिए गए उनको वापस मकान मिलेंगे। आज वहाँ 500 करोड़ रुपए से ज़्यादा लगाकर जो कश्मीरी पंडितों के धर्म स्थान थे, मंदिर थे, ऐतिहासिक मंदिर थे, उन पर पुनर्निर्माण हो रहा है, उनको ठीक किया जा रहा है ताकि पूजा स्थल ठीक हो सके। लेकिन NC congress कह रही है कि शंकराचार्य पर्वत का नाम बदल देंगे, हरि पर्वत का नाम बदल देंगे।
वो आ, संकल्प पत्र में ये नहीं लिखा है कि तख्ते सुलेमान बनाया जाएगा, ये लिखा
तख्ते सुलेमान है ये लिखा है, उन्होंने तो बदल दिया है। उनका एजेंडा स्पष्ट है, उनका एजेंडा है वहां पहुंचना और स्वायत्तता पर बिल लाना है, आगे नहीं लाए। वो स्पष्ट कहते हैं कि पाकिस्तान से बात करो। अरे
अच्छा, आपके संकल्प पत्र में रोहिंग्या सेटलमेंट्स के बारे में भी बात है, उसके बारे में कुछ बताएंगे?
जो लोग यहाँ पर, यहाँ नहीं, भारत के अंदर जो लोग भी जिन जो भारत के नागरिक नहीं हैं, वो भारत के नागरिकों का हक कैसे खा सकते हैं? हम राशन दे रहे हैं गरीब के लिए, जो जो भारत का गरीब है। ये जो बांग्लादेश से आए हुए लोग हैं, इनको हमारी कई पीढ़ियों से हम ये बात कहते आ रहे हैं, हर चुनाव के घोषणा पत्र में हम कहते हैं कि जो बाहर से आया है उसे हम चिन्हित करेंगे, वो भारत का नागरिक नहीं है। इस बात की हमारी कमिटमेंट।
ऐसा क्यों हुआ है कि रोहिंग्यास जो हैं वो अपने आप को Jammu में, they want to settle in Jammu और कहीं नहीं? यहाँ पे क्या uh, खासियत है कि वो
कुछ ले कुछ नेताओं ने अपने वोट बैंक के लिए देश की एकता और अखंडता को तोड़ा है, सौदा किया है और उनको ठहराकर एक पक्का वोट बैंक बनाने की कोशिश की है। उनको आई कार्ड दिए, उनके राशन कार्ड बनाए। दुर्भाग्य है। और वो Jammu के नेता हैं, वो congress के नेता हैं। अपनी जीत के लिए आप इतना बड़ा सौदा कर रहे हैं, विदेशी नागरिकों को बसा रहे हैं। वो हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, जो भारत का नहीं है, विदेशी है, आप कैसे उसे बसा सकते हैं?
इंजीनियर रशीद की जब बात हो रही थी, uh, उन्होंने अलायंस कर लिया है अब जमात uh, के साथ, तो uh, जो जमात एलिमेंट्स हैं वो पहले तो उनका नारा होता था कि पाकिस्तान से रिश्ता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। अब वो नारा इलेक्शन के दौरान तो नहीं है, लेकिन आ, कुछ जो फॉर्मर मिलिटेंट्स हैं वो कहते हैं कि ये एक अंडर द सरफेस फीलिंग ज़रूर रहती है कि हमारा कुछ नाता है उनके साथ, लेकिन पाकिस्तान अब गुर्बत के रास्ते पे है, इसलिए वो नारा थोड़ा कम हो चुका है, लेकिन इट इज़ सिमरिंग।
मैं तो समझता हूँ कि ये जीत है भारत की सुरक्षा नीति की, ये जीत है प्रधानमंत्री जी की आंतरिक सुरक्षा नीति की, कि अब सबको समझ आ रहा है कि देश के साथ ही चलना है भैया,
हम्म।
देश सर्वप्रथम है, राष्ट्र प्रथम, ये सोच सबके सामने आ रही और उनको समझ आया है, नहीं तो समझ आएगा कि जीरो टॉलरेंस ऑफ टेररिज्म ये हमारा एजेंडा नहीं है, ये हमारी कमिटमेंट है, हमारा प्रण है, ये हमारा संकल्प है।
हम्म। जो भी जिसके साथ भी हमने बात की, जो इलेक्शन लड़ रहा है या जिसने इलेक्शंस देखे हैं, लड़ नहीं रहा, रिपोर्टिंग कर रहे हैं, वो कहते हैं वो जो 1987 का जो इलेक्शन था एक वाटरशेड मोमेंट था, वो रिग्ड था और उसकी वजह से सैयद सलाउद्दीन ये सब इन्होंने जो मिलिटेंसी का दौर शुरू किया वो अभी तक पूरा नहीं हुआ। इसलिए ये इलेक्शन जो है बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि अगर इसके रिजल्ट्स में ज़रा भी फेरबदल होता है या फिर एक एक गुट निकल आता है जो मिलिटेंसी की तरफ जिसका झुका झुकाव है, वो अगर सरकार में आ जाती है तो that can also result in a slide back in Jammu Kashmir.
ऐसा है कि वो गलत कोने से इस तस्वीर को देख रहे हैं। 87 क्या था? 87 था कि राजीव गांधी और फारूक साहब का पैक्ट हुआ था और जबरदस्ती बंदूक के बल पर बैलेट्स को बुलेट से डराकर बैलेट को जीत कराई गई, और जिनके नाम आप ले रहे हैं वो सब एमएलए कैंडिडेट थे और जीते हुए थे, उनको हरा दिया गया। पहली बात तो ये राजीव गांधी वाला खेल, फारूक अब्दुल्ला वाला खेल congress फिर खेलना चाहती है, वो खेले, लेकिन हम खेलने नहीं देंगे।
बैलेट तय करेगा कौन नेता बनेगा और जनता जिसको बैलेट से जिसको नेता बनाएगी वो नेता बनेगा। रही बात 87, 87 जो congress के नेतृत्व द्वारा हिमालयन मिस्टेक्स हुई हैं उसमें से एक बहुत बड़ी मिस्टेक है जिसने अविश्वास पैदा किया। तब तक जनता को लगता था, jammu kashmir से लेकर Kashmir से लेकर कन्याकुमारी तक की जनता को लगता था कि बैलेट से ही नेता चुना जाता है, लेकिन jammu kashmir में उस समय स्थापित हो गया कि पेट तय करेगा कि किस पेट से कौन पैदा हुआ है वही मुख्यमंत्री बनेगा। लोग नहीं चाहते थे फारूक अब्दुल्ला और राजीव गांधी को, congress और NC को जबरन मुख्यमंत्री बनाएगा। रात के अंधेरे में काला खेल खेला गया। वो टर्निंग पॉइंट था jammu kashmir की राजनीति में, जिसमें बल मिला, अविश्वास पैदा हुआ और अविश्वास इस भयंकर पैदा हुआ कि नौजवानों को लगा कि अब बैलेट से नेता नहीं चुना जाएगा। आज वो वातावरण का टू अंडर जो समझता हूं मैं, ये 2024 ये यू टर्न है, ये यू टर्न है। अब विश्वास पैदा हुआ। ये डीडीसी चुनाव में लोगों को लगा कि हम नेता चुन सकते हैं और जो उन्होंने बैलेट डाला तो मैंने बताया ना 50% नए नेता चुन के आए जिनकी पीठ पे किसी पार्टी की स्टैंप नहीं थी। लोकल लोग, बच्चे, कोई 24 साल का, कोई 30 साल का, कोई 35 साल का, कोई 40 साल का, नारे लगाते हुए निकला, उन्होंने अपना नेता चुना, विश्वास खड़ा हुआ। लेकिन 2024 अप्रैल मैं समझता हूं उस विश्वास को चट्टान की तरह वो खड़ा हुआ और दुनिया भर के संगठनों के लोग लाइनों में खड़े होकर वोट डाल रहे हैं। और ये मैं समझता हूँ विश्वास का एक बहुत बड़ा टर्न जो अविश्वास से विश्वास की तरफ modi जी लेके आए हैं, ये उसका एक बहुत बड़ा दिन होगा। 8 अक्टूबर jammu kashmir की जनता बैलेट से अपना नेता चुनेगी।
अंत में एक सवाल ज़रूर पूछूंगी कि Kashmir में, jammu kashmir में, दोनों में वाजपेयी जी के लिए एक ख़ास जगह है। उनका जो नारा था कश्मीरियत, इंसानियत, जमहूरियत, वो नारा शायद, और वो जो रीच आउट किया था उन्होंने, उसकी वजह से वाजपेयी जी के लिए एक ख़ास जगह है लोगों में, अक्रॉस द बोर्ड, किसी भी पार्टी के बारे में आप बात कर लीजिए। लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि वो BJP अलग है और आज की BJP अंडर modi जी अलग है। वो आज की BJP जो है बहुत ही रूढ़िवाद है, बहुत ही कट्टर है और वो कश्मीरियों के जो जज्बात है उसे समझ नहीं सकती।
ऐसा है कि जो वाजपेयी साहब कर रहे थे उस समय पार्टी के महामंत्री के नाते नरेंद्र भाई यहाँ उसको इम्प्लीमेंट कर रहे थे।
नरेंद्र मोदी जी उस समय यहाँ महामंत्री थे, संगठन महामंत्री, पूरे देश के इस जोन के इंचार्ज भी रहे। इसलिए ये कहना ही बिल्कुल गलत है। जो वाजपेयी साहब ने शुरुआत की थी कश्मीरियत, इंसानियत, जमहूरियत, उसी को मोदी साहब आगे बढ़ा रहे हैं। आप बताइए, 2014 में लोकसभा चुनाव में हम Kashmir में एक भी सीट नहीं जीते, बाढ़ आई, देश का प्रधानमंत्री प्रथम सेवक वोट लेके नागरिकों को बचा रहा है, पूरी देश की मशीनरी को लगाया गया, डिजास्टर मैनेजमेंट की मशीनरी को लगाया गया, चौदह चौदह फुट पानी था, हमने वोट के आधार पे नहीं। फिर आप पूरा दस साल का कार्यकाल देखिए, हमने यहाँ पर जमहूरियत यानी लोकतंत्र 86 में, जिसे 87 में राजीव गांधी फारूक अब्दुल्ला ने दफन कर दिया था, अविश्वास पैदा किया था, उस जमहूरियत में विश्वास मोदी साहब लेके आए, इंसानियत। हमने पाँच साल का आंकड़ा निकालिए, मैं तो कह रहा हूँ ओपन बहस करते हैं, मैं भी पेपर लेके आऊँगा, सरकारी डॉक्यूमेंट लेके आऊँगा, वो भी लेके आए कि इनके शासन सत्तर साल, लगभग सत्तर साल इन तीन परिवारों ने राज किया है। कठपुतली सरकार हो, चुनी हुई सरकार हो, राष्ट्रपति राज हो, सिविलियन किलियन किलिंग्स पर ईयर कितनी हुई है, इनके कार्यकाल में कितनी हुई है। दो घटनाएं मैंने कहा खुद हम मानते हैं और दोनों जगह पर दोषियों को कठोर सजा मिली है। ये इंसानियत, जमहूरियत, कश्मीरियत, प्रधानमंत्री मोदी जी ने सबका साथ सबका विकास। आप गांव में जाइए, Kashmir के डीप सिटी के डीप गांव में भी जाइए तो आप जाके पूछिए यहाँ आपको प्रधानमंत्री आवास योजना मिली है, तो दर्जनों लोग हाथ खड़ा करेंगे। आप वहाँ जाके पूछिए आपके यहाँ रसोई गैस पहुँचा है, मोदी जी ने पहाड़ के उस ऊपर मस्जिद के साथ लगते मकान में और वो पहाड़ी के ऊपर वाले मकान में पीने का पानी जल से नल से पहुँच रहा है जल जीवन मिशन के द्वारा। शौचालय बने हैं। मेरे ख्याल में प्रधानमंत्री अपने मन की बात मन की बात में करते हैं, हर मन की बात में Kashmir का जिक्र है।
पर लेकिन इसके पर इसके बावजूद आपके कैंडिडेट्स नहीं आप, आप ला सके Kashmir में, हर जगह आपका कोई कैंडिडेट नहीं है, कुछ जगहों में है, कुछ में नहीं है, क्यों?
ऐसा है कि
अगर इतना आपने किया है Kashmir के लिए तो क्यों नहीं Kashmir का के लोग उठ खड़े हुए कि हाँ हम BJP को वोट देंगे?
देखिए, दो दो तो आप दो बातें। एक तो हमने कैंडिडेट खड़े किए हैं, हर जिले में हर जगह कैंडिडेट है, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी के पूरे कैंडिडेट कहीं भी नहीं है। दूसरा, हम सत्ता के लिए सब कुछ नहीं कर रहे, ये भी कहीं मैसेज ना जाए कि हम सत्ता हथियाना चाहते हैं। हम सत्ता के लिए नहीं कर रहे हैं, हम विश्वास जीत रहे हैं, विकास के करके जीत रहे हैं। लोगों को सहानुभूति लेने के लिए नहीं, लोगों का पहले काम करते हैं फिर आशीर्वाद लेते हैं। और आप आज jammu Kashmir को जी ट्वेंटी, अरे भाई साहब मैच हुए चालीस साल हो गए, पचास साल, किसी कंपनी ने मीटिंग नहीं की पिछले तीस साल इनके शासन में। और 2014 से लगातार परिवर्तन आया 19 के बाद आज तो ऐसी थी वर्ल्ड की सबसे बड़ी जी ट्वेंटी कॉन्फ्रेंस श्रीनगर में हो रही है। आज क्या है, श्रीनगर का केसर, श्रीनगर की शॉल, श्रीनगर का ऊन, श्रीनगर की Kashmir की, jammu kashmir की हर आइटम का जिक्र प्रधानमंत्री ने खरोट से बनने वाले, खरोट के पेड़ से बनने वाले, लकड़ी की, धागे की, एक एक चीज़ का जिक्र प्रधानमंत्री ने किया और उससे वहाँ की मार्केटिंग कितनी तेज़ी से बढ़ी है। देश का प्रधानमंत्री खुद कह रहा है कि Kashmir के पर्यटन के लिए जाइए और पर्यटन बूम करता है। पूरे देश से लोग, पूरे विश्व से लोग घूमने आ रहे हैं। इसलिए जो अटल बिहारी वाजपेयी साहब ने लाइंस बनाई थी, प्रधानमंत्री जी ने उस लाइंस को आगे बढ़ाया है। इन्हें सूट नहीं कर रहा, इन्हें लगता नहीं था कि ये चीज़ें ज़मीन पर आ सकती हैं, जमहूरियत ज़मीन पर आ सकती है। ये तो बायकाट की पॉलिटिक्स करते थे कि हज़ार वोट कैसे मैनेज करना है।
तो कि आप आ, क्या आप कैटेगोरिकली कह सकते हैं कि चाहे जो भी रिजल्ट निकले आ, आप NC और PDP के साथ सरकार नहीं बनाएंगे?
मैं इतनी बात कहता हूं कि मैंने, मैं किसान हूं, मैंने मक्की बोई है तो गेहूं कैसे आएगा। मेरे को पूरा विश्वास है modi जी ने मक्की बोई है तो मक्की आने वाली है और वो मक्की यानी जनता का आशीर्वाद मिलने वाला है। निश्चित रूप से jammu kashmir के अंदर एक राष्ट्रवादी सरकार, एक देश को चलाने वाली सरकार, देश के लिए काम करने वाली सरकार, jammu kashmir को आगे बढ़ाने वाली सरकार बनेगी।
धन्यवाद, आप Jammu में हमें इंटरव्यू दे रहे हैं, पॉडकास्ट में आए, इसके लिए शुक्रिया। धन्यवाद।
धन्यवाद दीदी, बुलाते रहिएगा।
Thank you for watching or listening to this edition of the ANI Podcast with Smita Prakash. Do like or subscribe on whichever channel you have seen this or heard this. Namaste, Jai Hind. Click here to watch the previous episodes.